बहुत स्वागत व्यूअर्स आप सभी का एक बार फिर। देखिए मोदी मंत्रिमंडल में किस मंत्री को क्या विभाग मिला ये सब जानना चाहते हैं। ये जानकारी कुछ आ चुकी है बाहर। नरेंद्र मोदी की इस तीसरी सरकार में मंत्री, तीन मंत्रियों के विभागों का बंटवारा जो हुआ है वो सार्वजनिक हो गया है। नितिन गडकरी को एक बार फिर सड़क परिवहन मंत्रालय मिला है। फिर मैं आपको बता दूं, नितिन गडकरी को वही जिम्मेदारी दी गई है जो वो पिछले दस वर्ष से निभा रहे हैं और इसकी सब लोग तारीफ करते हैं जिस तरीके से भारत में सड़कों का इंफ्रास्ट्रक्चर का काम हुआ। तो एक बार फिर नितिन गडकरी सड़क परिवहन मंत्री बने हैं। अजय टम्टा को और हर्ष मल्होत्रा को इसी मंत्रालय में राज्य मंत्री बनाया गया।
हाँ सर।
ये दो एमओएस जो भाजपा के थे, अजय टम्टा और हर्ष मल्होत्रा जो दिल्ली से जीते और एक जो उत्तराखंड से जीत करके आए, इन दोनों को उसी विभाग के अंदर मिनिस्टर ऑफ स्टेट बनाया गया है, राज्य मंत्री बनाया गया है। यानी ये दोनों नेता सड़क परिवहन मंत्रालय में नितिन गडकरी के साथ काम करेंगे। तो नितिन गडकरी और उनकी टीम, ये तो बिल्कुल क्लियर हो चुकी है। इस बात को लेकर बड़ी चर्चा थी कि नितिन गडकरी दस साल से कैबिनेट मिनिस्टर हैं, उनके उनका विभाग भी वही है। आ, क्या इस बार उसमें कुछ परिवर्तन आएगा या उनको एलिवेट किया जा सकता है? तो अभी तक इस जो जो, जो जानकारी हमें मिल रही है वही विभाग उनके पास है जो वो दस साल से देखते आ रहे हैं। हमारे पॉलिटिकल एडिटर, एडिटर देवेंद्र पराशर लगातार लगे हुए हैं कि पूरी लिस्ट जो है आप तक जल्द से जल्द और सबसे पहले पहुंचाएं। गडकरी साहब का तो काम सामने आ गया।
बिल्कुल सौरभ, और ये लीक होके आया है ऑफिशियली रिलीज जो एक आता है राष्ट्रपति भवन से मंत्रियों के विभागों के एलोकेशन के मामले में, उसके लिए फिलहाल अभी हम लोग इंतजार कर रहे हैं, वो नहीं आया।
ओके,
बस एक सोर्सेज के मार्फत जो लीक हुआ है उसमें ये दिख रहा है कि नितिन गडकरी सड़क परिवहन मंत्री और उनके साथ जो दो एमओएस दिख रहे हैं वो अजय टम्टा जो कि उत्तराखंड के हैं, पिथौरागढ़ से सांसद हैं, मंत्री उन बनाए गए हैं वो, और दूसरा दिल्ली से हर्ष मल्होत्रा जो कि ईस्ट दिल्ली के सांसद हैं, उनका दो नाम, ये दो एमओएस उनके साथ नितिन गडकरी के साथ बनाया गया। इसके अलावा सौरभ, जैसा कि पहले से हम लोग बात करते रहे कि अब जब लिस्ट आ जाएगी तो उसमें वही दिखेगा कि गृह मंत्री अमित शाह होम संभालते हुए नजर आएंगे, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह संभालते हुए आएंगे, निर्मला सीतारमन वित्त मंत्रालय संभालते हुए नजर आएंगी, विदेश मंत्रालय एस जयशंकर संभालते हुए नजर आएंगे। तो इन सारी चीज़ों में जिस कंटिन्यूटी की बात हम लोग लगातार कर रहे हैं वही होता नजर आएगा। लेकिन फिलहाल अभी इंतजार है ऑफिशियल कम्युनिकेशन का कि मंत्रियों के बीच विभागों का जो बंटवारा है, जैसा कि थोड़ा पहले हम लोग बात कर रहे थे कि ऑलरेडी किया जा चुका है, रिलीज कब करना है, इस टाइमिंग को लेकर निश्चित तौर पर उस पर अपनी रणनीति के हिसाब से वो लोग काम कर रहा है। फिलहाल पूरे देश में इस बात का इंतजार है कि आखिर मंत्रियों के बीच विभागों का बंटवारा कब होगा। हमें इंतजार है कि वो ऑफिशियल सूची कब आएगी। फिलहाल ये तीन नाम सामने आए हैं।
और वो राष्ट्रपति भवन से आएगी ऑफिशियल जानकारी।
हाँ बिल्कुल
आप आप जानकारी लें। देखिए देवेंद्र को इस बीच में फोन भी आ रहे हैं, वो लगातार मेरे सामने लगे हुए थे इस काम में कि लिस्ट जो है पूरी वो आ जाए। कोई पोस्टर रिलीज किया गया है क्या कहीं से, मतलब क्या लीक हो गया है?
लीक हुआ सौरभ, ये रिलीज नहीं किया गया है, लीक लीक हुआ है। और आमतौर पे ये चीज़ दिया जाता है जब से इस सरकार में हम लोग देखते हैं कि किसी भी, जैसे पद्मा अवार्ड की बात कर लें, मंत्रालय की बात करें, तो उसके बारे में थोड़ा डिटेल्स के साथ बताया जाता है कि कौन है, उसमें तस्वीरों के साथ, ताकि मीडिया जब उसका इस्तेमाल करे, जैसे सिर्फ टेलीविज़न ही नहीं प्रिंट मीडिया भी है, डिजिटल मीडिया भी है, तो वो जब उनका इस्तेमाल करे तो उसके साथ उनकी तस्वीर भी रहे, उनके बारे में अगर कुछ हो तो वो वो काम भी किया जाता है। तो उसी फॉर्मेट का एक पन्ना सिर्फ अभी लीक हुआ है, बाकी बस इंतजार किया जा रहा है कि ऑफिशियल कम्युनिकेशन जो कि राष्ट्रपति भवन से वो सीधे सीधे आता है उसका भी इंतजार किया जा रहा है।
अच्छा,
सौरभ
नहीं तो इसमें एक बात जो नहीं समझ में आ रही है वो ये कि अगर ये कामों का बंटवारा हो चुका है तो इसमें इसको रिलीज करने में क्या दिक्कत सामने आ रही होगी, या, या ये वर्क इन प्रोग्रेस है अभी?
नहीं, ये वर्किंग प्रोग्रेस तो बिल्कुल सौरभ नहीं हो सकता और ना है, और रिलीज, रिलीज क्यों नहीं किया जा रहा है इसके बारे में कुछ भी बताया नहीं जा रहा है। और लगातार आज दोपहर से ही ये उम्मीद की जा रही थी कि ग्यारह बारह बजे तक आ जाएगा, शाम पाँच बजे जब कैबिनेट की बैठक थी उस समय ये उम्मीद की जा रही थी, लेकिन अभी उस बाबत कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है। और मंत्री भी कई कुछ मंत्री ऐसे हैं जो कि ये फ़ोन करके पूछ रहे हैं, अभी भी किसी मंत्री का ही फ़ोन था सौरभ, वो ये पूछ रहे थे तीन नाम देख के कि क्या उनका वाला भी हो गया है, तो इस हिसाब से आप समझ सकते हैं कि क्या स्थिति है। और बस इंतजार इस बात का।
मंत्री लोग आपसे पूछ रहे हैं, बता दीजिए हमारा विभाग को क्या, हमें क्या काम मिला है।
हाँ बिल्कुल, जो एमओएस वगैरह है उनको तो आइडिया भी नहीं है, तो समझा जा सकता है कि कितनी बड़ी चीज़ होती है कि पहला काम ये होता है कि आपको मंत्री पद का शपथ लेने का अवसर मिल जाए, और मंत्री पद का जब शपथ ले लिया तो तुरंत उसी समय से नजरें इस बात पर टिक जाती हैं कि कौन सा मंत्रालय हमें मिलना है, क्या मेरे इंटरेस्ट का होगा नहीं होगा, क्या उस वो मंत्रालय ऐसा होगा कि नहीं कि हम अपने क्षेत्र के लिए कुछ बेहतर कर सकें, राज्य के लिए बेहतर कर सकें, देश के लिए बेहतर कर सकें। ये सारी उत्सुकता तो रहती ही रहती है और उस हिसाब से समझा जा सकता है कि अभी उन लोगों के भीतर भी कौन सी बेचैनी है, वैसी ही बेचैनी है जैसी हम लोगों के भीतर है कि हम अपने दर्शकों को ये बता सकें कि आखिर नरेंद्र मोदी सरकार 3.0 में किस मंत्री को कौन सा विभाग, कौन सा मंत्रालय दिया गया है जिसको जिम्मेदारी संभालने वाले हैं।
अरे गडकरी साहब भी सोचते होंगे मैंने अच्छा काम किया तो ये विभाग मेरे साथ चिपक ही गया है।
वो उनके इंटरेस्ट का है सौरभ, अगर उनको ये मंत्रालय बदल के इससे कोई दूसरा बेहतर मंत्रालय भी अगर दे सकते, बेहतर इसलिए आ सके अगर ज़्यादा बड़ा बजट वाला मंत्रालय भी दे सके तो उनको शायद उसमें मज़ा नहीं आता। इस काम को दिल से पसंद करते हैं, इस काम में उनकी रुचि है और उस लिहाज से जब महाराष्ट्र में मंत्री थे तब और दिल्ली में जब से आए हैं तब आप देख रहे हैं कि लगातार एक परफॉर्मर मंत्री के तौर पर उनकी चर्चा होती है, उनकी ख्याति होती है। और अपोजिशन के नेताओं को भी हमने देखा है कि किस प्रकार से पार्लियामेंट में जब उनसे सवाल पूछते हैं तो सवाल पूछने से पहले दो तीन लाइन जरूर उनके तारीफ में बोलेंगे और उसके बाद ही सवाल पूछते हैं। और उस लिहाज से एक बार फिर से उस मंत्रालय का उनके पास आना समझा जा सकता है कि उनके लिए कितनी, कितना बड़ा सेटिस्फैक्ट्री रहा होगा। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हिसाब से देखें तो सरकारें कंटिन्यूटी में काम करती है, जिस बात को वो कहते हैं वो कम से कम इस एक नाम में तो नजर आ रहा है।
चलिए तो मैं फिर ये आपको नाम बता देता हूं, क्लियर कर दिया देवेंद्र ने कि ये लिस्ट कोई जारी नहीं हुई है, बल्कि ये एक तरीके किस्म से बस सरकार के तंत्र से जो है लीक हो गई है जानकारी है। और नितिन गडकरी सड़क परिवहन मंत्रालय का काम ही देखेंगे, दस साल से ये जिम्मेदारी उनके पास है। इसके अलावा भी उनके पास एक दो मंत्रालय और थे, शायद अभी भी हों, लेकिन सड़क परिवहन मंत्रालय जो मेन जो काम है देश में हाईवे बनाने का, सड़कें बनाने का काम जो बड़े शिद्दत से वो करते भी आ रहे हैं, और जिसमें भारत में एक दिन में कितना किलोमीटर सड़क बनती है, इसमें उनके विभाग के विभाग को संभालने से पहले और अब में बहुत अंतर आया है। देश में बड़ी तेजी के साथ ये काम जो है वो हुआ है। तो ये काम, और देवेंद्र ने बताया कि उनकी पसंद का भी काम है, तो वही काम उनको दोबारा दिया गया है। दो राज्य मंत्री उनके साथ लगाए गए हैं, उनको प्रभार दिया गया है उनके लिए कि वो नितिन गडकरी की टीम में काम करेंगे। इसमें पूर्वी दिल्ली से जो सांसद जीत करके आए, मंत्री बनाए गए एमओएस हर्ष मल्होत्रा है, और अजय टम्टा जो उत्तराखंड से जीत करके आए हैं, इन दोनों लोगों को एमओएस बनाया गया सड़क परिवहन मंत्रालय में ही नितिन गडकरी के साथ। तो यह अभी तक की जानकारी है।
दूसरा जो हम लोग अभी देख रहे हैं, आप देखिए गौर कीजिएगा, जैसे कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की शपथ लेने के बाद ही जम्मू कश्मीर में आतंकी हमला हुआ, उसमें जो पहला बयान जारी करते हैं वो कौन करते हैं? अमित शाह जारी करते हैं। वो ज़िम्मेदारी किसकी है? वो गृह विभाग की ज़िम्मेदारी है। तो शायद उनको ये उनको ये पता है कि भाई मुझे गृह विभाग ही संभालना है। ये चर्चा हो रही है कि जो पहला बयान जारी किया गया होम मिनिस्टर को जो करना चाहिए वो अमित शाह जारी कर रहे हैं, तो वहां भी क्लैरिटी दिखाई दे रही है कि वो होम ही होम मिनिस्टर ही वो रहने ही जा रहे हैं। उसके अलावा आज जो विदेशी मेहमान कल नरेंद्र मोदी के शपथ ग्रहण में आए हुए थे, उनसे मुलाकात, ऑफिशियल मुलाकात डॉक्टर एस जयशंकर कर रहे थे जो विदेश मंत्री रहे, तो वहां भी क्लैरिटी दिखाई दे रही है कि आगे भी विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ही रहने जा रहे हैं। तो सरकार का काम शुरू हो चुका है, सरकार के अंदर शायद सिस्टम में मालूम है कौन क्या है, वो जानकारी बस सामने जो है वो अभी प्रेषित नहीं की गई है, रिलीज नहीं की गई, और कभी भी वो जानकारी रिलीज हो सकती है। और मुझे लगता है अब तो तुरंत कर देना चाहिए, तीन नाम सामने आ गए तो अब बाकी बच, बच, बचा करके क्या इंतजार रखना है।
हाँ बिल्कुल सौरभ, हाँ मुझे लग रहा है कि प्राइम टाइम का इंतजार किया जा रहा होगा, हो सकता है कि आठ बजे के आसपास इसको दिया जाए। जैसा कि पहले सौरभ हम लोग बात कर रहे थे कि एक बार जब कैबिनेट की बैठक हो जाएगी, कैबिनेट की बैठक से पहले हमने बात की थी कि कैबिनेट का जो डिसीजन आएगा वो पहले सामने आएगा, उसके बाद मंत्रियों के विभाग का बंटवारा और वो जो सूची है वो सामने आएगा। फिलहाल सिर्फ इन तीन नामों से ही अभी संतोष करना होगा, क्योंकि लगातार कोशिश चल रही है कि भाई बाकी लिस्ट कब तक आ जाएगी, लेकिन समझा जा सकता है कि वो लोग भी इन सारी चीज़ों को रिलीज़ करने में ही लगे होंगे और इतना आसान काम नहीं होता सौरभ। आप देखें तो बहुत तकनीकी काम एक रहता है, एक समय मिले, सबको मिले, एक साथ मिल जाए, ये कोशिश रहती है। नरेंद्र मोदी सरकार में लगातार इस बात का ध्यान रखा जाता है कि जो भी इंफॉर्मेशन सरकार के स्तर से रिलीज़ किए जाएं वो सबके पास जाएं और हर एक मीडिया हाउसेस के पास जाएं, और उस लिहाज से फिलहाल वैसे ही कोई रणनीति रही होगी।
ठीक है,
इंतज़ार है अभी इस बात का कि कब वो सूची आती है। बाकी जिन नामों के बारे में आप कह रहे हैं उसमें कोई संदेह नहीं है कि वही होना है, और कोई बड़ा आमूलचूल परिवर्तन इस सरकार में मंत्रालयों के विभाग या विभागों को लेकर कुछ हो वो नजर नहीं आ रहा है।
होता दिखाई देता नहीं। चलिए हमने आपको तीन मंत्रियों के विभाग बता दिए, लेकिन मंत्रालयों को लेकर कुछ और जानकारियां भी आ रही हैं, तो हम पूरा अपडेट लेकर के लौटेंगे आपके पास।